क्या सोच रहे हो जिस इनसान से आप इस दुनिया में सबसे ज़ादा प्यार करते हैं, आपकी दुनिया जिस से सुरू होकर जिस पर खतम होती है, आपने अपनी पूरी दुनिया उस इंसान के इर्दगिर्धी बना ली है, एक दिन वो इनसान आपको छोड़कर चला जायेगा कैसा लगएगा बहुत तकलीफ हो रही है कि जिसे आपने इतना प्यार दिया इतना सम्मान दिया आपके जजबातों की उसने कद्र नहीं की और एक पल नहीं लगाया उसने आपको यूज एंद त्रो कर दिया बहुत गुस्सा आ रहा है बहुत तकलीफ हो रही है ऐसा लग रहा है कि खुद को खत्म कर दें अब इस जिंदगी में कुछ भी नहीं होता है उम्र में एक ऐसा पड़ाव जरूर आता है जब हर इंसान इस मोर से गुजरता है दूसरा तो आपके साथ सिर्फ टाइम पास कर रहा था पर आपने उस रिस्ते को सिर्यस्ली ले लिया और फिर एक दिन आपको उस रिस्ते की हकिकत पता चली कि बंदा तो आपके साथ सिर्फ टाइम पास कर रहा था और बस उस चार दिन के रिस्ते के लिए आप अपने बरसों के रिस्तों को भूल जाते हैं और एक ऐसा कदम उठा लेते हैं, जो जिन्दगी भर के लिए अपनों को तकलीफ दे जाता है, यही तो कर रहा है हमारा देसका युवा, चार दिन के प्यार मुहबत के लिए इन नालायक बाबु शोनाओं की वज़र से अपनी जिन्दगियां खत्म कर लेता है, जैसे बस कुछ भी नहीं है, नालायकों, जिस इनसान ने तुम्हारे जजबात, तुम्हारे प्यार, तुम्हारे मुहबत की कद्र नहीं की, उसके लिए जान देने से पहले इतना तो सोचो, कि जो तुम्हारे लिए एहमियत ही नहीं रखता, उसको तुम इतनी एहमियत क्यों दे रह जिन्दगी का दामन छोड़ने से पहले एक बार उस मा के आचल को जरूर याद करना जिसकी च्छाओं में पल कर इतने बड़े हुए हो जिन्दगी में हर रिस्ते से हाँ छुडा कर जाने से पहले एक बार उस पिता के बारे में जरूर सोचना जिसकी उंगली पकड़ कर तुमने चलना सीखा जिसके कांधे पर बैट कर तुमने इस दुनिया को देखा है दो दिन की जूटी महबत माबाप के बरसों के प्यार पर इतनी भारी पड़ गई कि उसके धोका देने पर अपनी जान देने चले हो अरे छोड़ो यार ये तुम्हारे लिए था ही नहीं क्योंकि तुम्हारे लिए तो इससे बेटर है लाइफ ने तुम्हें इससे बेटर देने के लिए सोचा है इसलिए तो ऐसे लोगों से तुम्हें दूर कर रही है इसलिए इनके जाने का गम्मत कर बल्की खुशी मना कि जिन्दगी ने तेरे लिए इससे बहतर सोच के रखा है अगर अपना गुस्सा निकालना ही है तो कुछ ऐसा कर कि जिनने तुझे आज ब्लॉक किया है कल वो तुझे सर्च करे और दिखा दे इन्हें इनकी आउकात कि इनकी आउकात नहीं थी कि ये तेरी आउकात की बराबरी कर सके और फिर जब ये पलट कर तेरे पास आए तो तु इन्हें बोलना चल निकल तेरी तो आउकात ही नहीं है पर कभी अपनी जान देने के बारे में मस सोचना तेरी जान बहुत कीमती है तेरे जान की एहमियत ये क्या जाने एक बार उनकी आँखों में जरूर देखना जिनकी आँखों में तेरे लिए लाखों सपने सजें है क्यों आज कल की युवा पीड़ी अपने माबाप के दर्द को नहीं समझती चार दिन की repeats को क्यों इतनी हमियत देते हो भाई उनके लिए जिन्दगी खत्प करने चले हो उनके बारे में सोचो जिन्होंने तुमें ये जिन्दगी देने के लिए ना जानी कितनी तकलिफे उठाई है क्यों नहीं सोचते हो अपने उन माबाप के बारे में तुम्हें इस दुनिया में अगर कोई सबसे ज़्यादा प्यार करता है तो वो सिर्फ तुम्हारे माबाप है तुम इस दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा किसी के लिए माइने रखते हो तो वो सिर्फ तुम्हारे माबाप हैं और तुम ये भूल जाते हो और चार दिन के बाबु शोनाओं के चक्कर में उल्टी सिधी हरकते करते हो जहां पर आज तुम हो कोई और होगा पर अपने माबाप के दिल में तुम्हारी जो जगह है न वो हमेशा तुम्हारी ही रहेगी इस चार दिन के कच्चे बंधन कच्ची दोर के लिए तुम उन पक्के बंधनों और पक्की दोर को तोड़ने चले हो अभी भी वक्त है सम्हल जाओ प्यार करना है तो अपने परिवार से करो अपने माबाप से करो इन बाबूश रोनाओं से नहीं जिनके जिन्दगी में प्यार रोज कपडों की तरह बदलते रहते हैं क्लोस करो इनका चैप्टर ये तो उर्ती हुई हवा के जोके की तरह हैं आज यहां तो कल वहां वफा निभानी है तो अपने माबाप के साथ निभाओ परेशान होकर तुमने अपनी लाइफ को दा इंड कर दिया तो इसके आगे फिर कुछ नहीं मिलेगा पर अगर समलकर खड़े हो गए तो बहुत कुछ कर सकते हो जिसने तुम्हें रिजेक्ट किया उसे सच का आहिना दिखा सकते हो इसलिए फालतू का दिमाख लगाना बंद करके ये सोचो कि तुम्हें सामने वाले को उसकी आवकात कैसे बतानी है तेरी जिन्दगी बहुत बेस किमती है दोस्त उसे यू मत गवा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शियर और कमेंट करना ना भूले साथ ही चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में